हेलो क्लास टेंथ आप जैसे कि पिछले क्लास में मैंने आपको बताया था डायग्राम्स के रे डायग्राम्स के लिए कुछ टर्म्स बताए थे। आज मैं आपको रे डायग्राम बनाना बताऊँगी कि रे डायग्राम कैसे बनते हैं। तो सबसे पहले हम मिरर की बात करते हैं। मिरर में मैंने आपको बताया था कि टू मिरर्स होते हैं, एक होता है आपका कॉन्केव मिरर, दूसरा होता है कॉन्वेक्स मिरर। तो सबसे पहले हम मिरर में कॉन्केव मिरर की बात करते हैं, जो कि कन्वर्जिंग मिरर होते हैं। आपको मैंने मिरर मिरर बताया था कि कॉन्केव मिरर कैसा होता है, इसके क्या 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 चीज़ होती है, पोल बताया था, फोकस बताया था और सी सब कुछ बताया था आपको, सेंटर ऑफ़ कर्वेचर बताया था। अब बात करते हैं कि इनके जो मिरर के जो वो बनते हैं आपके इमेजेस बनती हैं वो किस किस में डिपेंडेंट होती हैं। तो ऑब्जेक्ट कैन बी या तो इन्फिनिटिव के उसमें, इसमें छह टर्म्स होते हैं। पहला होता है आपका इन्फिनिटिव, दूसरा होता है आपका बिहाइंड सी, तीसरा होता है आपका एट द सी, चौथा होता है आपका between F and C, fifth होता है आपका एट एफ़, सिक्स होता है आपका बिटवीन फोकस एंड पोल। मतलब आपका एक कहाँ पे होगा, इन्फिनिटिव में होगा, दूसरा अगर आपकी इमेज बनेगी तो कहाँ बनेगी, सी के बिहाइंड मतलब इधर कहीं पर। तीसरा आपका जो होगा वो होगा एट द सी मतलब यहाँ पर। चौथा जो होगा बिटवीन एफ़ एंड सी मतलब इन दोनों के बीच में। पांचवा होगा आपका एफ़ पर और छठा होगा आपका एफ़ एंड पी पर। तो सबसे पहले हम इन्फिनिटी की बात करते हैं। हमने ये एक लेंस ले लिया, आपको लेंस का नाम पता ही है, कॉन्केव मिरर, सॉरी लेंस बोल दिया मैंने, I am sorry. मिरर की बात करते हैं तो इसमें कौन सा मिरर है, कॉन्केव मिरर है। कॉन्केव मिरर में जब हम किसी ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटिव में रखते हैं तो रेस क्या होती है, कैसी होती है, पैरेलल होती है। हमें देखो सबसे पहले बात, रे डायग्राम बनाने के लिए रूलर, पेंसिल, इरेजर सब लेकर बैठना, इनका जो नाप होगा ना इक्वल साइज में होगा, तो इसको तुम लोग सही से बनाना, ठीक है। आप लोग इसको सही से बनाएँगे। यहाँ पे मैंने पेन से ऐसे ही बनाया हुआ है समझाने के लिए आपको, लेकिन जब आप लोग ये डायग्राम्स को बनाएँगे तो बहुत अच्छे से बनाएँगे और ध्यान देकर बनाएँगे। तो जब हम किसी ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटिव में रखते हैं तो क्या होती है, रेस क्या होती है, हमने आपको बताया था कि पैरेलल जाती हैं। पिछले वीडियो में आपने देखा होगा, अगर समझा होगा तो आपको याद होगा कि रेस क्या होती है, पैरेलल जाती है, मिरर पे पड़ती है और क्या हो जाती है, वापस आ जाती है। इसी तरीके से इसमें पड़ती है और क्या हो जाती है, रिफ्लेक्ट हो जाती है। जब रिफ्लेक्ट कहाँ पे पड़ती है आपको, हम कहाँ मिलती है, फोकस पे मिलती है, ठीक है। तो इसको ऑब्जेक्ट, इसका जो ऑब्जेक्ट का जो इमेज बनेगी वो कहाँ पे बनेगी, फोकस पर बनेगी। तो कैसी होगी, हाईली डायमिनिश्ड। डायमिनिश्ड मतलब बहुत छोटी, ठीक है, एक पॉइंट साइज की। तो कैसी होती है, हाईली डायमिनिश्ड होती है। कहाँ पर होती है, फोकस पर होती है। और इमेज का जो नेचर होता है वो कैसा होता है, रियल एंड इन्वर्टेड होता है। इतना समझ लीजिए कि जब कोई भी ऑब्जेक्ट इन्फिनिटिव पर होगा और कॉन्केव मिरर से जब हम उसको ऑब्जेक्ट का इमेज फॉर्मेशन कराएँगे और जो आपका ऑब्जेक्ट होगा वो इन्फिनिटिव पर होगा तो उस ऑब्जेक्ट का जो इमेज होगा वो कहाँ पर बनेगा? फोकस पर बनेगा। ठीक है, आपको पता है कि कन्वर्जिंग मिरर होता है तो रेस को कन्वर्ज कर देता है तो जब कन्वर्ज करेगा तो ये पैरेलल जाएँगे, पैरेलल जाके कहाँ पे मिलेंगे? ये हमको एफ़ पर बनेगी और जब एफ़ पर मिलेगी, फोकस पे मिलेगी तो ये कैसी होगी? हाईली डायमिनिश्ड होगी मतलब बिल्कुल छोटी पॉइंट साइज़ होगी। इमेज का नेचर कैसा होगा? रियल होगा और इन्वर्टेड होगा और कहाँ पर बनेगी? एफ़ पर बनेगी। ठीक, अब हम बात करते हैं बिहाइंड सी। अगर कोई ऑब्जेक्ट सी के बिहाइंड है, सी के पीछे है, तो वो कहाँ, देखिए पैरेलल जाएगी, एफ़ से होकर निकली, ए से एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे से एक रे निकली और ऐसे करके पैरेलल निकल गई। तो इन दो, ये दोनों जहाँ पर मिलेंगी, ये दोनों जिस पॉइंट पर मिलेंगे वहाँ पर ऑब्जेक्ट पर की इमेज बनेगी, ठीक है। जहाँ पर ये दोनों के मिलेगी, जहाँ पर एक दूसरे को इंटर इंटरसेक्ट करेगी, वहीं पर क्या बनेगी? इमेज फॉर्मेशन होगी। तो इमेज फॉर्म कहाँ पे, जब कोई भी ऑब्जेक्ट बिहाइंड सी होता है तो इमेज फॉर्मेशन कहाँ पे होता है उसका? Between C and F, centre of curvature और फोकस के बीच में होता है। इमेज कैसी होती है? रियल एंड इन्वर्टेड होती है और कैसा इमेज कैसी होती है? डायमिनिश्ड होती है, मतलब छोटी। आप इतना याद रखिए, देखो इस पूरे इसमें आप देखोगे कि जैसे जैसे ऑब्जेक्ट करीब आता जाएगा, जो आपकी इमेज होगी उसका साइज़ बढ़ता जाएगा। इन्फिनिटिव में मैंने बताया था, इन्फिनिटिव में था तो इमेज कैसी थी? बिल्कुल हाईली डायमिनिश्ड थी, पॉइंट साइज़ थी। अब देखिए सेंटर ऑफ़ कर्वेचर के करीब मैंने ऑब्जेक्ट को रखा तो पॉइंट, तो इमेज का फॉर्मेशन कैसा हुआ? डायमिनिश्ड हुआ, मतलब छोटा ऑब्जेक्ट से तो छोटा है मगर डायमिनिश्ड है। इमेज कैसी है? रियल एंड इन्वर्टेड है। इमेज कहाँ बन रही है? सी एंड एफ़ के बीच में बन रही है। अब थर्ड केस देखते हैं हम एट the सी। अब देखिए जब सी पर आया, सी पर हमने एक ऑब्जेक्ट रखा तो सबसे पहले एक एक जो है ना रे कैसी गई आपकी? पैरेलल गई और कहाँ से फोकस को काटते हुए निकल गई। दूसरी यहाँ पर से आई, फोकस से होते हुए आई और यहाँ से क्या हो गई? पैरेलल हो गई। जब यहाँ पे पैरेलल हो गई, यहाँ पे मिली, इंटरसेक्ट हुई, यहाँ पर मिली, कहाँ पे इंटरसेक्ट हुई? सी, सेंटर ऑफ़ कर्वेचर पर ही इंटरसेक्ट हुई, तो इसका इमेज कहाँ पे बनी? सी पर बनी, क्योंकि सेंटर ऑफ़ कर्वेचर पे ही हमने ऑब्जेक्ट रखा था और जो इसकी इमेज भी बन रही वो कहाँ पे बन रही है? सेंटर ऑफ़ कर्वेचर पे ही बन रही है। तो इमेज का साइज़ कैसा होगा? सेम साइज़ का होगा, ठीक है, सेम साइज़ का होगा। इमेज कैसी होगी? रियल एंड इन्वर्टेड होगी नेचर में। कहाँ पर बनेगी? उसका सी पर बनेगी। और साइज़ कैसा होगा? जितना बड़ा ऑब्जेक्ट होगा उतना ही बड़ा उसकी इमेज होगी, ठीक। अब थर्ड केस की बात करते हैं हम, जब कोई भी ऑब्जेक्ट हम सेंटर ऑफ़ कर्वेचर और फोकस के बीच रखते हैं तब क्या होता है? ये देखिए सेंटर ऑफ़ कर्वेचर और ये फोकस, हमने यहाँ पे जब एक ऑब्जेक्ट रखा तो ये पैरेलल रह गई और ये फोकस से होकर गुजरी।
यहाँ पर से रे गई और ये फोकस होकर घिसी और यहाँ एक ऑब्जेक्ट को बना लिया। तो ये ये इसका इमेज फॉर्म कर दिया। इमेज कहाँ पे बनी आपके? बिहाइंड सी बनी। जब हम कोई भी ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ़ कर्वेचर और फोकस के बीच में रखते हैं तो उसकी इमेज कहाँ फॉर्म होती है? बिहाइंड सी फॉर्म होती है, ठीक है? और उस इमेज का जो इमेज की साइज़ होता है वो कितना होता है? इनलार्ज होता है। इमेज कैसी होती है? रियल एंड इन्वर्टेड होती है। कहाँ पर बनती है? बिहाइंड सी बनती है, ठीक है? अब हम फिफ्थ केस की बात करते हैं। जब कोई अभी हम ऑब्जेक्ट कहाँ पे रखते हैं? एट फोकस जब हम कोई भी ऑब्जेक्ट को एफ़ पर रखते हैं फोकस पर रखते हैं तो आप देखिए यहाँ पर क्या हुआ? पैरेलल हुई पैरेलल होके कहाँ से गुजर गई? एफ़ से गुजर गई। दूसरी कहाँ है? पोल से गई पोल से जाके इधर गिर गई। तो क्या देखो, एक दूसरे से दूर हो रही है ना अवे हो रही है ना। देखिए, ये दोनों एक दूसरे से अवे जब दोनों एक दूसरे से अवे हो रही है तो भाई ज़ाहिर सी बात है, जब अवे होती जाएँगी तो इनका हमें नहीं पता कि इमेज कहाँ पे फॉर्म होंगी या कहाँ पे मिलेंगे। जब हमें नहीं पता होता है कि इमेज कहाँ पे मिलेंगे तो उनको हम कह देते हैं एट इन्फिनिटी मतलब मिलेंगी तो लेकिन कहाँ मिलेंगी हमें ये नहीं पता। तो क्या हो गया था? एट इन्फिनिटी एट इन्फिनिटी हो गया। इन्फिनिटी पर बनेगा इसका जो इमेज फॉर्मेशन होगा। पिक्चर कैसी हो इमेज कैसी होगी? हाईली इनलार्ज होगी मतलब बड़ी होगी हाईली इनलार्ज होगी, ठीक है? और ऑब्जेक्ट कहाँ पर है आपको? एफ़ पे पता ही है इन्फिनिटी हाईली इनलार्ज और रियल एंड इन्वर्टेड होगा। फिफ्थ केस देख लीजिए इसका। जब हम कोई भी ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच में रखते हैं तो क्या होता है कि इमेज और जो ऑब्जेक्ट की जो रे होती है वो क्या होती है? पैरेलल जाती है और जाके एफ़ से निकल जाती है। दूसरी इमेज पोल से होते हुए इधर गुजरती है। तो अब इधर तो हमें पता नहीं कि इधर तो हम क्या करते हैं कि मतलब बिहाइंड इसके पोल के बिहाइंड इमेज कहाँ पे बनेगी इसकी? पोल के बिहाइंड पे बनेगी। मान ले हम कुछ मान मान लेंगे कि यहाँ पे कहीं पे इमेज फॉर्म हो रही है। तो इमेज कैसी होती? अभी तक आपने एक चीज़ ध्यान दिया होगा कि जितने भी फाइव केसेस थे उन सब में इमेज कैसी थी आपकी? रियल एंड इन्वर्टेड थी। अब यहाँ पे इमेज कैसी है? वर्चुअल एंड इरेक्ट बन रही है, ठीक है? जो सिक्स कंडीशन होगी आपकी, सिक्स कंडीशन मतलब जब कोई भी ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच पे रखा जाएगा तो उसका जो है ना आ, कैसे बनेगा? कैसी बनेगी उसकी image? Virtual and erect image बनेगी और इमेज का साइज़ क्या होगा, कैसा होगा? इनलार्ज, मतलब मतलब बहुत मतलब बड़ा सा इमेज होगी। तो आप इतना आ, तो ये सब क्या हो गया आपका? कन्वर्जिंग मिरर की बात हो गई, ठीक है। अब हम बात करते हैं कॉन्वेक्स मिरर की। कॉन्वेक्स मिरर क्या होते हैं? डाइवर्जिंग होते हैं, मतलब डाइवर्ट करते हैं रेस को, ठीक है। इसमें दो ही कंडीशंस होती हैं, एक होता है आपका इन्फिनिटिव और दूसरा होता है आपका आप कहीं पे भी ऑब्जेक्ट को रखेंगे तो आपका सेम रिजल्ट आएगा। तो देखिए जब हम इन्फिनिटिव पे कॉन्वेक्स मिरर की जब हम बात करते हैं, जब हम इन्फिनिटिव में रखते हैं तो रेस क्या होती है? पैरेलल जाती है, बस डाइवर्ज हो जाती है। डाइवर्ज मतलब अपने रास्ते को ऐसे बदलती है।
बदल लेती है मतलब अब ये कहीं पे भी नहीं मिलेंगी। जब भाई एक रे इधर जा रही है और एक रे इधर जा रही है तो ये कहाँ मिलेंगे? इनके मिलने का कोई चांस ही नहीं है। तो हम इनको मान लेंगे कि ये यहाँ पे कहीं पे फोकस पर मिलेंगी। तो कैसे होंगे? फॉर इन्फिनिटिव जब हाईली डायमिनिश्ड होंगे मतलब बहुत छोटे होंगे, और इमेज कैसी होगी? नेचर कैसा होगा? वर्चुअल एंड इरेक्ट होगा। ठीक है, और बनेंगे कहाँ पे? ये फोकस पे बनेंगी। मैंने आपको बताया था कि इसका फोकस यहाँ पर होता है, ठीक। अब देखिए सेकंड जो इसका सेकंड केस होता है उसमें आप कहीं पे भी ऑब्जेक्ट रखते हैं, यहाँ पे रख लें, यहाँ पे रख लें, यहाँ पे रख लें, इसके लिए सेम ही आते हैं। इसमें दो ही केसेस होते हैं कॉन्वेक्स मिरर के, इसमें ज़्यादा नहीं होते, ज़्यादा डायग्राम आपको नहीं बनाने, इसमें दो ही बनाने। एक अब जब हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट रख लेंगे तो ये क्या होगा, पैरेलल जाएगी और यहाँ से डाइवर्ज हो गई, ठीक है। यहाँ से ऐसे ही गई और यहाँ पे भी ऐसे करके डाइवर्ज हो गई, ये इसका एंगल हो गया। अब ये ऑब्जेक्ट अब ये कहाँ पे बनेगा, ये तो इसको हम मान लेंगे यहाँ पे फोकस से ऐसे होकर जा रही है और इसका ये यहाँ से, तो जहाँ पे ये आपस में इंटरसेक्ट होंगे वहीं पर क्या बनाएगी, इसकी इमेज फॉर्म करेगी, ठीक है। तो ये कैसी होती है, डायमिनिश्ड होती है, मतलब छोटी होती है, ऑब्जेक्ट से छोटी होती है। इमेज कैसी होती है, वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज होती है, ठीक है। और कहाँ पे बनती है ये, पोल और फोकस के बीच में बनती है। अब हम बात करते हैं लेंसेज की। लेंसेज भी आपको मैंने बताया था टू लेंसेज होते हैं, एक होता है कॉन्वेक्स लेंस और दूसरा होता है कॉन्केव लेंस। मैंने आपको बताया था कि कॉन्वेक्स लेंस जो होते हैं वो कन्वर्जिंग होते हैं और कॉन्केव लेंस जो होते हैं वो डाइवर्जिंग होते हैं। तो हम अब सेम कंडीशन है, जैसे आपने कॉन कॉन्केव मिरर में क्या था वैसे ही आपका कॉन्वेक्स लेंस, क्योंकि कॉन्केव मिरर भी कन्वर्जिंग होता है और कॉन्वेक्स लेंस भी कन्वर्जिंग होता है, तो इसमें सेम कंडीशंस होंगी छह, ठीक है, इसमें कुछ भी अलग नहीं होगा। ठीक है, सबसे पहले हम बात करते हैं कन्वर्जिंग लेंस के। Number first case at infinity. Infinity में हमने ऑब्जेक्ट रखा तो यहाँ पे देखिए ये पैरेलल गई, पैरेलल जाके यहाँ पे इंटरसेक्ट हुई, तो यहाँ पे इन्होंने अपना क्या बना लिया, इमेज बना लिया, ठीक है। हाईली कैसी हुई, हाईली डायमिनिश्ड हो गई, रियल एंड इन्वर्टेड हो गई, ठीक। सेकेंड केस आपका है बिहाइंड टू एफ वन। जब हम कोई भी ऑब्जेक्ट टू एफ वन के पीछे रखते हैं तब कहाँ बनती है, तो टू एफ वन के पीछे जब ये, ये ऑब्जेक्ट हो गया टू एफ वन के पीछे, ये क्या हो गई, रे पैरेलल गई, पैरेलल जाके यहाँ से डाइवर्ज हो, कन्वर्ज हो गई, यहाँ पर से रे आई और यहाँ पे कन्वर्ज हुई, और ये जहाँ पे इंटरसेक्ट कराया यानी एफ टू और टू एफ टू के बीच में इंटरसेक्ट कराया तो यहाँ पे क्या हुआ, इमेज फॉर्म हो गई। कैसी हुई, डायमिनिश्ड हो गई। डायमिनिश्ड मतलब ऑब्जेक्ट से छोटी। इमेज कैसी हुई, ऑब्जेक्ट से छोटी हुई, डायमिनिश्ड हो गई। कैसी इमेज हुई, रियल एंड इन्वर्टेड हो गई, ठीक है। अब हम बात करते हैं आपके केस नंबर थर्ड की। थर्ड केस में देखिए जब हम ऑब्जेक्ट टू एफ पे रखते हैं, टू एफ वन पर रखते हैं, तो क्या होती है, यहाँ पर से पैरेलल जाती है, पैरेलल जाके यहाँ पे से मुड़ जात का कन्वर्ज हो जाती है, उसी तरह से यहाँ पर हो जाती है और यहाँ पर से भी कन्वर्ज हो जाती है। तो यहाँ पे क्या होता है कि सेंटर से निकलते हुए तो यहाँ पे क्या हुआ, टू एफ़ टू पर क्या होती है कि दोनों लाइंस क्या होती है, इंटरसेक्ट करती है। तो इमेज कहाँ पे बनती है, टू एफ़ टू पर बनती है। कैसी होती है, लार्ज होती है, रियल एंड इन्वर्टेड होती है और at two F two, two F two पर बनती है। इसमें भी वही केस चल रहा है जो उसमें केस चला था कि ऑब्जेक्ट जैसे जैसे पास हो रहा था इमेज का साइज वैसे वैसे ही बढ़ता जा रहा था। जो चीज मिरर में हो रही थी वही चीज लेंस में भी होगी। ठीक है, अब केस नंबर फोर की बात करते हैं। तो केस नंबर फोर में हम क्या करते हैं, जब कोई भी ऑब्जेक्ट हम F one, two F one और एफ वन के बीच में रखते हैं तो पैरेलल जाती है और यहाँ पर से देखिए कन-, कन्वर्ज हो गई रे, यहाँ पर से गई और यहाँ पे कन्वर्ज, कहाँ पे इंटरसेक्ट हुई जाके टू एफ टू के पीछे। तो जब टू एफ टू के पीछे इंटरसेक्ट हुई तो कैसी हुई, साइज का इमेज कैसी हुई, इनलार्ज्ड हुई, रियल और इन्वर्टेड हो गई और behind two F, beyond two F two, two F, sorry beyond के behind two F two, two F two के पीछे बनी। ठीक है, behind, sorry beyond two F two, two F two के पीछे बनी। अब केस फाइव की बात करते हैं हम। जब हम किसी एक लेंस, फिर वही बात होगी, लेंस को हमने जब ऑब्जेक्ट केस फाइव में क्या होता है, जब हम two F one, sorry F one पर जब हम कोई ऑब्जेक्ट रखते हैं तो क्या होती है, पैरेलल जाती है, पैरेलल जाके यहाँ पे से कन्वर्ज हो गई, यहाँ से आई ये कन्वर्ज, अब देखो ये दोनों एक दूसरे से अवे हो रही है, दूर जा रही है। जब दूर जा रही होंगी तो क्या होगी, हाईली इनलार्ज, कहाँ पे इमेज बनेगी, इन्फिनिटी में बनेगी। कहाँ पे बनेगी, इन्फिनिटी पे बनेगी। ठीक है, और रियल एंड इन्वर्टेड होगी, हाईली इनलार्ज होगी। इसी तरह से केस सिक्स में आप देखिए, केस सिक्स में क्या होगा, जब कोई ऑब्जेक्ट एफ वन और ओ के बीच में होगा, यहाँ से पैरेलल गई और ये वहाँ कन्वर्ज हो गई, ये आई, ये इधर कन्वर्ज हो गई। अब ये कहाँ पे बनेगी, इसके हम मान लेंगे यहाँ पे कहीं पे बनेगी। ठीक है, यहाँ पे बनी, इसके ऑब्जेक्ट के पीछे बनी, इमेज कैसी हुई, इनलार्ज्ड हुई, वर्चुअल एंड इरेक्ट। उसमें भी आपने देखा था केस सिक्स जो था उसमें वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बन रही थी, इसमें भी देखिए वर्चुअल एंड इरेक्ट बन रही है। कहाँ बन रही है, टू एफ वन और एफ वन के बीच में बन रही है। अब बात करते हैं हम कॉन्केव लेंस की। कॉन्केव लेंस कौन से लेंस होते हैं, आपको बताया था डाइवर्जिंग लेंस होते हैं। ठीक है, जैसे आपने उसमें देखा था कॉन्वेक्स में देखा था कि दो ही केसेस होते थे, वैसे ही कॉन्केव लेंस में दो केस होते हैं, एक इन्फिनिटी पर होता है और दूसरा आप कहीं पे भी रख दीजिए। सेम कंडीशन है, आपने इन्फिनिटी पर ऑब्जेक्ट रखा है, रेस पैरेलल आई, पैरेलल आके क्या हो गई, डाइवर्ज हो गई। जब एक दूसरे से डाइवर्ज हो गई तो हमने यहाँ पे मान लिया कि यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट इमेज बन गई, इमेज फॉर्म हो रही, कैसी हुई, हाईली डायमिनिश्ड हो गई। कहाँ पर बनी, फोकस पर बनी। इमेज का नेचर कैसा हुआ, वर्चुअल एंड इरेक्ट हो गया। सेम चीज आपको केस टू में हुआ, यहाँ पे हमने ऑब्जेक्ट रखा, ऑब्जेक्ट को देखो करीब ऑब्जेक्ट आया, इसके बाद यहाँ पे हमने ऐसे करके ले पैरेलल आई, पैरेलल आके ये देखिए डाइवर्ज हो गई, ये यहाँ पर से आई और ये यहाँ पे आके क्या हो गई, डाइवर्ज हो गई। अब देखिए यहाँ पे हमने मान लिया कि यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रही है, यहाँ पर इमेज बनी, साइज थोड़ा सा बड़ा हो गया तो डायमिनिश हो गई है उनका साइज, और इमेज का नेचर कैसा हुआ, वर्चुअल एंड इरेक्ट हुआ, कहाँ पर बनी, एफ और ओ के बीच में बनी। तो ये आपका क्या हो गया, रे डायग्राम हो गया। रे डायग्राम्स को आपको बहुत कायदे से बहुत अच्छे से बनाना है। पेंसिल इरेजर को लेके बैठिएगा, रूलर को लेकर, और अच्छे से एक एक इमेज को फॉर्म करिएगा और बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। अगर आपको चीज़ें समझ में आ गई, सारे केसेस समझ में आ गए, तो आपको इमेज फॉर्मेशन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब इसके आगे आपके न्यूमेरिकल्स हैं, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको न्यूमेरिकल्स बताऊंगी। तब तक आप इतना कंप्लीट कर लीजिएगा अपनी कॉपी में और अच्छे से एक एक चीज़ को समझ लीजिएगा, और जहाँ ना समझ में आए उसमें मुझसे पूछ लीजिएगा। Thank you.